हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पर हम कुछ डिस्कस कर रहे थे, वो वीडियो जो है पॉज हो गया था तो उसको हमने वहीं पर डिवाइड किया, वहीं पर हमने रोक दिया था। तो पल्लव वास्तुकला को पारसी ब्राउन ने चार भागों में डिवाइड किया है, महेंद्र वर्मन शैली, मामल शैली और यहाँ पर जो है राज सिंह शैली और उसके अलावा जो है चौथी है नंदी वर्मन अपराजित शैली। तो इन चारों को यहाँ पर देख लेते हैं। तो महेंद्र वर्मन शैली को हमने उस पिछली वीडियो में देखा था जिसमें कठोर पाषाणों मतलब जो ए, हमारे पत्थर हैं, पहाड़ हैं, उनको काट काट के गुहा मंदिरों का निर्माण करा और जिन्हें मंडप कहा जाता है। ये मंडप साधारण स्तंभ युक्त बरामदे हैं जिनकी पिछली दीवारों का एक से अधिक कक्ष बनाए गए। महेंद्र शैली के मंडपों में मंडपट्टू का त्रिमूर्ति मंडप, पलवरम का पंच पांडव मंदिर, महेंद्र वाणी का महेंद्र विष्णु गृह मंडप और भैरवकोंडा का मंडप आदि प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं मामल शैली। इस शैली का विकास नरसिंह वर्मन प्रथम महामल्ल के काल में हुआ था, इसलिए इसको महा मामल शैली भी कही जाती है। इसके अंतर्गत दो प्रकार के स्मारक बने, एक तो मंडप और दूसरा है रथ या एकाश मंदिर। मामल शैली के एकाश मंदिर में द्रौपदी, ये एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं यहाँ पे सारे के सारे जो है यूजीसी नेट ने पूछे गए हैं। तो मामल शैली के एकाश मंदिर में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है तथा धर्मराज रथ सबसे बड़ा है। तो सबसे छोटा कौन है? द्रौपदी। सबसे बड़ा कौन है? तो धर्मराज वाला सबसे बड़ा है। इस रथ पर नरसिंह वर्मन की मूर्ति अंकित है। महाबलीपुरम में रथ मंदिर ग्रेनाइट पत्थर के हैं। इन रथ मंदिरों को सप्त पगोड़ा भी कहा जाता है। ये आठ रथ मंदिर निम्नलिखित इस प्रकार हैं। तो आठ आठ में कौन कौन से होंगे? द्रौपदी पता है आपको, और एक जो सबसे बड़ा है वो धर्मराज भी आपको पता है। इसके अलावा नकुल सहदेव रथ, अर्जुन रथ, भीम रथ और गणेश रथ, पिंडारी रथ और वलय कठ रथ। तो हमको यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्या है? एक तो गणेश रथ याद करना, पिंडारी रथ याद करना और वलय वलो यंग कटेथ मंदिर, ये तीन याद करने हैं। बाकी सबसे बड़ा कौन सा है? धर्मराज। सबसे छोटा कौन सा है? द्रौपदी। अगर हमने ये याद कर लिए तो अर्जुन, धर्मराज ये याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पांच हमको पता है कि पांच पांडव थे और पांडव के नाम हमको वैसे ही याद होंगे, तो ये सब याद करने नहीं है। आगे है ये रथ जो है मंदिर संभवतः शिव के हैं। ये सारे के सारे जो हैं शिव के हैं। शिव की दक्षिण मूर्ति स्वरूप में उन्हें शिक्षक के रूप में प्रदर्शित किया है। नकुल सहदेव रथ पर विशाल गज मूर्ति उत्कीर्ण की गई है।
अर्जुन में वृषभ का ब्रजमान है, शिव और नंदी की मूर्ति उत्कीर्ण है। पिंडारी का नाम पिंडारी देवी तथा वलय कटरत रथ का नाम इस नाम पर एक पोखरण पर पड़ा है। तो पिंडारी पिंडारी देवी का और वलय यंग कटेथ रथ जो है वो तालाब पर नाम पड़ता है वहां पर। महाबलीपुरम और मामल्लपुर में स्वतंत्र रूप से खड़े शिलाखंडों पर भागीरथ की तपस्या, अर्जुन की तपस्या, गंगा अवतार का दृश्य और महिषासुर वध करती दुर्गा की मूर्ति उत्कीर्ण की गई है। राजशैली को देख लेते हैं 680 से लेकर 800 ईस्वी। इस शैली के अंतर्गत गुहा मंदिर के स्थान पर ईंट, पाषाण आदि की सहायता से इमारत इमारती मंदिरों का निर्माण कराया गया था। मामल्लपुरम का तटीय मंदिर इस शैली का प्रथम उदाहरण है। ये शोर मंदिर उच्च शिक्षा का भी प्रमुख केंद्र था। शोर मंदिर शिव मंदिर था। कांची के कैलाशनाथ मंदिर, राज सिंहेश्वर मंदिर व वैकुंठ पेरुमल मंदिर राज सिंह शैली के ही हैं। कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय के काल से शुरू हुआ एवं परमेश्वर वर्मन द्वितीय के समय इसकी रचना पूर्ण हुई। कैलाश नाथ मंदिर जो है तटीय विमान तटीय मंदिर की तुलना में सबसे अधिक विकसित था और कांची की वैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण परमेश्वर वर्मन द्वितीय ने आरंभ करवाया था एवं नंदी वर्मन द्वितीय ने इसको पूर्ण करवाया था। ईश्वर मंदिर तथा मुकुंदपुर मंदिर भी राज सिंह शैली के हैं। आरकाट का पनमलाई मंदिर भी राज सिंह शैली का है। तो राज सिंह शैली के कौन कौन से मंदिर हैं? ईश्वर मंदिर, मुकुंदपुर मंदिर, आरकाट का पन पनमलाई मंदिर, ये सारे राज सिंह शैली के हैं। अब चौथी टाइप्स की देख लेते हैं तो नंदी वर्मन जो है अपराजित शैली 800 से लेकर 900 ईस्वी, इस शैली के मंदिर अपेक्षाकृत छोटे हैं। कांची के मुक्तेश्वर मंदिर तथा मत मतंगेश्वर मंदिर, गुड़ी मामल का परशुरामेश्वर मंदिर, आरोग्यणम का वाड़ा मल्लीश्वर मंदिर इसी शैली के प्रमुख मंदिर हैं। तिरु तिरुतैन का वीर वीरट नटेश्वर मंदिर भी नंदी वर्मन शैली का मंदिर है। तो ये कुछ मंदिर जो रह गए थे पिछले वीडियो में ही कवर करवाने थे, लेकिन वहाँ पे वीडियो जो है पूरा जो टैब है ना वो हैंग हो गया था, इसलिए इस वाले वीडियो में मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में और प्लीज़ ज्वाइन बटन ज़रूर दबाएं और उसको ज्वाइन करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।